पहाडों में बहुत कम परिवारों तक ही पीने के पाइप लाइनों की ब्यावस्ता हैं ज्यादातर परिवार घरों से दूर चलकर नौलों या धारों से पीने का पानी दाते हैं लेकिन अब समझ्या और बर्ड ही है इन प्राकृतिक स्रोत्म का पानी कम हो रहा है पानी की कमी का असर किसान की खेती आजीवी का दोलू पर पड़ा है बहुत सारी परिसानियों के बीच कुछ किसान पानी की समस्या से निपटने के प्रियाज भी कर रहे है हम आगे खेत में सिचाई करते हैं फाइदा ये है कि हमारे ये कम लागत में बन जाता है क्योंकि गड़ा हमने खोदा मैंने खुद गड़ा खोदा तो इसको लगभा चार-पांच दिन मेरे इसको खोदरे में लगे और उसके बाद मैंने इसके खोदाई मिट्टी हटाई शाहिड की और उसके बाद ये पन्नी अपने उससे बिचाई है देखिए दशबार सल इस पन्नी को हो गए है लेकिन ये टैंक बराबर चल ला है टो शाम सुबर ने इसके बार खोधा है कि हम और पन्नी होगी और लएक घिला पानी डाल देते हैं इसलिए इस से उचिए भाइदा है कि हम कम सरक बारिष नहीं भी होगे, भारिष का इंतजार नहीं करते हैं, पादों को हम खेत में लगागे उनमेगे पानी डालें, इनको वहां शुरक्षित। का ले दे हैं, उनका जो टाइमिंग होती है वहां बन जाती है मेरा नाम महिश सिंगलिया है और हम लोग कुछ पानी बचानी के काम में हम लोग उने पहल की अभी तक का जो सिमेंट के टेंगों का रिजल्ट आया है वो ठीक नहीं है अधिक तर टेंग लिकेज हो जाते हैं 20-30 सालोंएं में जितने टैंक बने हैं उसमें उच मेंग Sharom Wazchus Band लोग कुग 500 जिन्डा नहीं है ऐसा तो नहीं है कि आज में अपने लिए क्म कर रहे और उसको घटिया करे कभी नी नहीं हो सकता तो दूसरा यह हो सकता ह्या हो कम फी हलचलें हो रही हैं तो इसको यह शहन नहीं कर पा रहे हैं, तो इसमें सबसे बहतर कारगर सिस्टम यह है, कि कम से कम लागत में जो पनी के टैंक यह बन रहे हैं, यह सबसे बहतर है, इसमें पानी भी थंडा रहता है, और वाश्पन भी कम है, तो इसमें लागत भी नहीं है, तो सरकार जहां एक एक टैंक में खर्ची करती है यतने में 30-40 टैंक बन जाते हैं अगर हम उसको चाही तरीके शे बनाएं पूरा शावधानी शे बनाएं उसकी लिपाई अच्छी शे करें उसकी अच्छी लगे तो मुझे लगता है 20-30 साल कुछ नहीं होना उसको कोई दिक्कत नहीं आने है बस अगर मेरा एक महने में 5,000 या 10,000 लिटर मेरे परिवार का खर्चा है तो मुझे टैंक बना लो में किसी के बहरोषी रहनी की क्या जल्वत ब़ुट एग जल्वर में कभी तो बारिश हो रही है हो सकता है बढ़ाट में आगे पीछ हो जाल में हो बहाई लेकिन अनिमित ताय जो जलवाई परिवर्टन की बात करें तो अनिमित्ताएं शुरू हुई है न उसमें बाकी तो उतना गड़बड नहीं है शिमें का टैंक बनाना महानता नहीं है आपको 10,000 लीटर पानी रोकना है तो उसमें भी 10,000 लुक रहा इसमें भी 10,000 लुक रहा हो शकता एक तेंक ट्रामस हे तैयार कर ले तो उसमें बहुत बड़ी लागता है जितना पैशा जाना है जाना है जाना है जाना एक बंचा मार्केट में जाना तटय को अपना यार जाना ज़ вод child brand रפयाद तो जने अज़ यडिवाई परिवरतन वह रहा आ है और विसम परिस्तिति हैं हमारे के सोकशों के लिए हम अपने जान वरों के लिए यापने कफड़ ャत happier हो इस तो न´ दूर की बार नहीं के लिए कही नहीं कई करिक्ड Government लो आज की तारिक में भी अफम कम से कम कीमत पर हमारा माले यह चीजें जो है उपलब्त हैं आज की तारीवी में दो वर्सुल से इस पर क्योंकि वाटर कंगेसरेजन गल्सरनिक्षर के उपर बहुत ज्याता ध्यान दिया जा रहा है आज कल सरकार भी मार्जम से इंता जोर दे रही है किसी से जुड़े हुए पहारों में बारिस का कम होना या अतिवरिस्टिक से कभी बहुत ज्यादा बारिस हो जाना इसका सीधा असर पहार के किसानों की खेती पर पड़ा है जिससे किसान की आय परभावित हुई है जलवायू परिवर्तन के जानकार बतलाते हैं आने वाले सालों में पानी की कमी बढ़ने वाली है इस चुनोती से निपटने के लिए पहाडी राजियों के किसानों को और वहां की सरकारों को पानी एकत्र करने के सरल और आसान उपाईयों को जल से जल लागू करना होगा